कोरोना संक्रमन महमारी से लड़ने के लिए कॉंग्रिस के पूर्व प्रदेशा ध्यक्ष एवं नादोन के विधायक सुख्विंदर सिंग सुख्षू ने अपनी विधायक निधी से हमीरपूर मेडिकल कॉलेज के लिए 35 लाक रुपे देने के बाद प्रदेश के मुख्यमं जैराम ठाकुर से मुलाकात कर हमीरपूर मेडिकल कॉलेज में जल्द से जल्द करोना संकर्मन का पता लगाने वाली मशीन आटी-PCR को जल्द स्थापित करने की मांग की है विधायक सुखु ने मुख्यमंत्री से मुलाकात कर कहा की वे जल्द से जल्द स्वासवभा को निर्देज दें की हमीरपूर मेडिकल कॉलेज के लिए उनकी विधायक निधी से स्विकृती आटी-PCR मशीन को स्थापित किया जाए उन्होंने मुख्यमंत्री जारम ठाकुर को बताए कि आटी-PCR मशीन से ना केवल कोरोना संकर्मन के टेस्ट होंगे बल्कि इससे अन्य बिमारियों जैसे स्वाइन फ्लू, बर्ट फ्लू, चिकन गुनिया, HIV, डेंगू आदी के संकर्मन टेस्ट भी होते हैं और अब उन्होंन जिला के करोना संकर्मन के मरीजों को इलाज के लिए हमीरपूर जिला के भोटा में लाया जा रहा है तो अब इस मशीन का जल्द से जल्द हमीरपूर मेडिकल कॉलेज में स्थापित होना और भी आवश्यक हो गया है ताकि तुरंत संकर्मन के टेस्ट के परिनामा सके